नमस्कार दोस्तों इस विडियो में दोहज़र चौबस में लोगसफ़ चुनाव जीतने वाले दस सबसे अमीर सांसदों के बारे में जानेंगे तो इस लिस्ट में नमबर दस पर आती हैं डॉक्टर प्रभा मालिकारजुन इन्होंने दोहज़र चौबस में कॉंगरिस के टिकेट पर करनाटक की दावन गेरे लोगसफ़ सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगबग 6,33,000 वोट मिले थे इनके निकटतम प्रतिद्वन्दी बीजेपी की गायतरी सिधेश्वरा को लगबग 6,7,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने दोहज़र चौबस का लूगसभचुनाव लगबग 26,000 वोटों से जीता है कॉंग्रेस की प्रभा मालिकार जुन 241 करोर रुपे की कुल संपत्ति के साथ अमीर सांसदो की लिस्ट में दसवे नंबर पर आती है और इस लिस्ट में नंबर 9 पर आती है हेमा मालिनी इन्होंने दोहज़र चौबस में बीजेपी के टिकेट पर उत्तरप्रदेश की मतुरा लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगबग 5,10,000 वोट मिले थे इनके निकटतम प्रतिद्वांदीत कॉंग्रिस की मुकेश डांगर को लगबग 2,17,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभच चुनाव लगबग 2,93,000 वोटों से जीता है बीजेपी की हेमा मालिनी 278 करोड रुपे की कुल संपत्ति के साथ अमीर सांसदू की लिस्ट में 9 नमबर पर आती है और इस लिस्ट में नमबर 8 पर आते हैं श्री भरत मुथुकुमली इन्होंने 2024 में TDP के टिकेट पर आंदरप्रदेश की विशाखा पटिनम लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगबग 9,7,000 वोट मिले थे इनके निकटतम प्रतिद्वन दीव YSRCP की जहासी लक्ष्मी को लगबग 4,3,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभचुनाव लगबग 4,3,000 वोटों से जीता है EDP के श्रीभरत मुतिकुमल लीड 298 करोड रुपे की कुल संपत्ति के साथ अमीर सांसदो के लिस्ट में 8 वे नमबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नमबर 7 पर आते हैं छत्रपती शाहु शाह जी इन्होंने 2024 में कॉंग्रिस के टिकेट पर महराश की कोहुलापू लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगबग 7,55,000 वोट मिले थे इनके निकटम प्रतिद्वन दी शिंदे गुट की शिरसेना के संजय मांडलिक को लगबग 5,99,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभच चुना और लगबग 1,55,000 वोटों से जीता है कॉंगरिस के चत्रपती शाहु शाहजी 342 करोड रुपे की कुल संपत्ति के साथ अमीर सांसदो की लिस्ट में 7 वे नंबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नंबर 6 पर आते हैं जोती रादिति सिंधिया इन्होंने 2024 में BJP के टिकेट पर मध्यप्रदेश की गुना लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगबग 9,23,000 वोट मिले थे इनके निकट्तम प्रतिद्वांदी कॉंगरिस के यादवेंदर राव को लगबग 3,82,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभच चुनाव लगबग 5,4,000 वोटों से जीता है BJP के जोती रादिति सिंधिया 424 करूर रुपे की कुल संपत्ति के साथ अमीर सांसदू की लिस्ट में छटे नंबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नंबर 5 पर आते हैं CM रमेश इन्होंने 2024 में BJP के टिकेट पर आंधर प्रदेश की अनकापली लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगबग 7,62,000 वोट मिले थे इनके निकटम फ्रतिद्वन्दी YSRCP के बुदी मुत्याला नाइडू को लगबग 4,65,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभच चुनाव लगब 5,96,000 वोटों से जीता है BJP के CMR मेश 4,97 करोड रुपे की कुल संपत्ति के साथ अमीर सांसदों की लिस्ट में पाँच में नंबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नंबर 4 पर आते हैं प्रभा कर रेडी वेमे रेडी इन्होंने 2024 में TDP के टिकेट पर आंदरप्रदेश की नेलोर लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगब 7,66,000 वोट मिले थे इनके निकटम प्रतिद्वन दी YSRCP के वेनुमबा का रेडी को लगबग 5,20,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभचना उलगबग 2,46,000 वोटों से जीता है टीडीपी के प्रभाकर रेडी वेमेरेडी 716 करूर रुपे की कुल समपत्ति किसांत अमीर सांसेदू की लिस्ट में चौथे नमबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नमबर 3 पर आते हैं नवीन जिंदल इन्होंने 2024 में बीजेपी के टिकेट पर हरियाना की कुरुक्षित्र लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगभग 5,42,000 वोट मिले थे इनके निकटम प्रतिद्वन दिया आमादमी पार्टी के सुशीर गुप्ता को लगभग 5,13,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लूगसभचुनाव लगभग 29,000 वोटों से जीता है बीजेपी की नवी जिंदल 1241 करोड रुपे की कुल समपत्ति के साथ अमीर सांसदो की लिस्ट में तीसरे नमबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नमबर 2 पर आते हैं कॉंडा विश्वेश्वर रेड़ी इन्होंने 2024 में बीजेपी के टिकेट पर तेलंगाना की चगल्ला लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगभग 8,09,000 वोट मिले थे इनके निकटतम प्रतिद्वन्दी कॉंग्रिस के गदाम रंजीत रेड़ी को लगभग 6,36,000 वोट मिले थे यानि कि इन्होंने 2024 का लोगसभच चुनाव एक लाग 22,000 वोटों से जीता है पीजेपी की कॉंडा विश्मेश्वर रेड़ी 4,568 करोड रुपे की कुल संपत्ति किसान अतमीर सांसदू की लिस्ट में दूसरे नंबर पर आते हैं और इस लिस्ट में नंबर एक पर आते हैं चंदरशेखर पेमा सानी इन्होंने 2024 में टीडीपी के टिकेट पर अंदरप्रदेश की गुंटूर लोगसभच सीट से चुनाव लड़ा था जिनमें इनको लगभग 8,64,000 वोट मिले थे इनके निकटतम प्रतिद्वन दीव आईसार सीखपी के किलारी वैंकट को लगभग 5,20,000 वोट मिले थे यानि कि इनोंने 2024 का लोगसभच चुनाव लगभग 3,44,000 वोटों से जीता है टीडीवी के चंदरशेकर पेमासानी 5,705 करोड रुपे की कुल समपत्ति के साथ अमीर सांसदों के लिस्ट में नमबर एक पर आते हैं लेकिन आपकी राज़का सबसे अमीर सांसद कौन है? कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल मीना की आवास को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद